कैसे आप सभी लोग। सो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं Samsung Galaxy M51 device के बारे में और इसके लिए फाइनली इंडिया में One UI 4.1 based on Android 12 का अपडेट है ना वो यहाँ पर रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। सो अगर आप लोग इंडिया में Samsung Galaxy M51 device यहाँ पर यूज करते हो सो वीडियो को पूरा देखना, वीडियो आप लोगों के लिए काफी ज्यादा यहाँ पर इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि इस अपडेट के अंदर आप लोगों को जो फीचर है ना वो यहाँ पर काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग देखने को मिलते हैं। तो इन सभी के बारे में आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं। और गाइज अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रही है, वीडियो को अभी तक भी यहाँ पर लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर देना। वीडियो का जो लाइक टारगेट है वो है 200 लाइक का। सो देखते हैं आप लोग कितना जल्दी इसको यहाँ पर कंप्लीट कर पाते हो। और चैनल पे अगर आप लोग पहली बार यहाँ पर विजिट कर रहे हो तो इसको आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ में बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लेना ताकि आपके डिवाइस के लिए फ्यूचर में और कोई इंपॉर्टेंट अपडेट आएगा सो उसके रिगार्डिंग आपको वीडियो सबसे पहले यहीं पे देखने को मिल जाएगी। अब दोस्तों मैं आप लोगों से बात कर लेता हूं फर्स्ट चेंज के बारे में जो कि आप लोगों को One UI 4.1 based on Android 12 के अपडेट के अंदर देखने को मिलता है। तो बात कर लेते हैं यहाँ पर कुछ विजुअल चेंजेस के बारे में। तो यहाँ पर जो माई फाइल एप्लीकेशन है इसका पूरा का पूरा जो लेआउट है ना वो आप लोगों को यहाँ पर चेंज देखने को मिलता है। यहाँ पर image, video, audio, document, download और इंस्टॉल फाइल, इन सभी के जो लोगो है ना वो आप लोगों को यहाँ पर चेंज देखने को मिलते हैं। आप लोग इनको यहाँ पर कंपेयर भी कर सकते हो वन UI 3.1 के अपडेट से। और इंटरनल स्टोरेज के अंदर आप लोगों को यहाँ पर जो लोगो देखने को मिलते हैं ना इन सभी के लोगो है वो तो आप लोगों को चेंज मिलते ही हैं, साथ ही में आप लोगों को इनके जो कलर है ना वो भी यहाँ पर चेंज देखने को मिलते हैं। और एक बात लोग आप लोगों ने यहाँ पर नोटिस की होगी कि यहाँ पर जो कंट्रोल सेंटर है ना इसके अंदर ये जितने भी जो टॉगल्स हैं इनके सभी के जो कलर है ना वो मैंने यहाँ पर चेंज करके रखे हैं। सो ये मैंने कैसे यहाँ पर चेंज करके रखे हैं इसके बारे में आप लोगों को बता देता हूँ। और उससे पहले आप लोग यहाँ पर देख सकते हो आप लोगों को जो ब्राइटनेस स्लाइडर देखने को मिलता है ना इसकी भी जो स्टाइल है वो यहाँ पर सैमसंग की ओर से चेंज की गई है One UI 4.1 based on Android 12 के अपडेट से। तो बात कर लेते हैं कैसे आप लोग कंट्रोल सेंटर के अंदर जो टॉगल है ना इनके कलर है वो चेंज कर सकते हो। सो आप लोगों को यहाँ पर टू फिंगर से कुछ इस तरीके से यहाँ पर स्वाइप करना है और वॉलपेपर एंड स्टाइल वाले ऑप्शन को ओपन कर लेना है। और कलर पैलेट का आप लोगों को एक अलग से जो फीचर है ना वो देखने को मिलता है। और ये एक ब्रांड न्यू फीचर है जो कि यहाँ पर गूगल की ओर से और सैमसंग की ओर से ऐड किया गया है सैमसंग के वन UI 4.1 के अपडेट से। अब यहाँ पर आप लोगों को बहुत सारे कलर कॉम्बिनेशन है ना वो देखने को मिलते हैं, जैसे कि पर्पल एंड ब्लू और ब्लू एंड ये थोड़ा ग्रीन कलर हो गया, और, और भी आपको कई कलर देखने को मिलते हैं जैसे कि रेड कलर मिल जाता है। और ये सैमसंग का डिफॉल्ट कलर है जो कि है ब्लू एंड व्हाइट कलर है। तो अगर आपको ये पसंद है तो आपको ये भी सेट कर सकते हो। बाकी मैंने ऑलरेडी ये वाला कलर है वो सेट करके रखा है।
सो इसको मैं यहाँ पर सेट कर देता हूँ और बैक आ जाता हूँ। सो आप लोग देख सकते हो कंट्रोल सेंटर के अंदर अलग कलर है ना वो सेट हो चुका है। और अगर आप लोग ओपन करते हो फोन डायलर को, सो यहाँ पर आप लोगों को जो फोन डायलर के ऊपर जो कॉल लगाने वाला जो ऑप्शन देखने को मिलता है इसका भी कलर आपको चेंज देखने को मिलता है। और अगर मैं किसी को कॉल लगाता हूँ, लगाने के बाद में इसको कट करते हैं, सो इनके भी जो कलर है ना वो आप लोगों को यहाँ पर चेंज देखने को मिलते हैं इस अपडेट के अंदर। अगर आप लोग यहाँ पर ओपन करते हो कैलकुलेटर एप्लीकेशन, सो इनके भी जो कलर है ना वो आप लोगों को यहाँ पर चेंज देखने को मिलते हैं। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर पर्पल कलर है वो आपको देखने को मिलता है। और अगर आप लोग यहाँ पर ओपन करते हो क्लॉक एप्लीकेशन, तो आप लोगों को यहाँ पर जो क्लॉक एप्लीकेशन है इसके अंदर यहाँ पर जो पिंक कलर का जो लेआउट है ना वो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और अगर आप लोग ओपन करते हो और कुछ एप्लीकेशन, जैसे कि मान लो सेटिंग एप्लीकेशन आप लोगों ने ओपन कर लिया है, सो यहाँ पर भी आप लोगों को ब्लू कलर का कलर कॉम्बिनेशन है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। अगर आप लोग ओपन करते हो वाईफाई वाली सेटिंग को, तो यहाँ पर भी आपको पिंक कलर है ना इसी की सारी सेटिंग है ना वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो ये तो सारे हो गए कलर पेलेट के ऑप्शन। और अब मैं आप लोगों से बात कर लेता हूँ कुछ एडवांस फीचर के बारे में। सो आप लोगों को वापस से होम स्क्रीन पे कुछ इस तरीके से स्वाइप करना है। सो यहाँ पर जो विजेट्स की जो कैटेगरी है ना वो यहाँ पर चेंज कर दी गई है। इसका पूरा का पूरा लेआउट है ना वो आप लोगों को यहाँ पर चेंज देखने को मिल जाता है। सो गाइज आप लोग देख सकते हो यहाँ पर आप लोगों को चेंजेस है ना वो यहाँ पर कुछ इस तरीके से देखने को मिलते हैं। पहले जितने भी जो आप लोगों को यहाँ पर जो विजेट देखने को मिलते थे ना वो राइट साइड में यहाँ पर स्वाइप करने के बाद में यहाँ पर देखने को मिलते थे या फिर लेफ्ट साइड की तरफ स्वाइप करने पे देखने को मिलते थे। लेकिन अब आप लोगों को सारे यहाँ पर ये अप एंड डाउन के जो ऑप्शन है ना वो देखने को मिलते हैं, जो कि मेरे हिसाब से काफी ज्यादा आप लोगों के लिए यहाँ पर इंटरेस्टिंग हो सकते हैं। और गाइज आप लोग देख सकते हो इस तरीके से मैंने जो विजेट है वो अपनी डिवाइस के अंदर सेट करके रखे हैं। सो अगर आप लोगों को ये पसंद है सो आप लोग मुझे बता सकते हो। बाकी अगर आप लोगों को I love my का ये वाला जो विजेट है ना वो यहाँ पर पसंद है सो मैं आपको बताना चाहूंगा इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दी है जिसके अंदर मैंने आपको बताया है कैसे आप लोग अपने डिवाइस के अंदर जो क्लॉक के विजेट है उनको यहाँ पर सेट कर सकते हो। सो आप लोग देख सकते हो मेरी ये वाली वीडियो है best clock widget for all Android device. तो आप लोगों को करना क्या है, यहाँ पर आप लोगों को सिंपली यूट्यूब पे सर्च करना है best clock widget for all Android device Sahej Sain. तो आपको मेरी ये वाली वीडियो है ना वो देखने को मिल जाएगी। अब ये तीन मिनट की वीडियो है, इसको आप लोग देख लेना। देखने के बाद में आप लोग अपने डिवाइस के अंदर 200 प्लस नए जो क्लॉक के जो विजेट है ना उनको सेट कर सकते हो। जैसे कि फर्स्ट तो मैंने ये वाला करके रखा है और सेकंड मैंने ये वाला करके रखा है। सो ये भी मैंने आपको बताया है उस वीडियो के अंदर। सो उस वीडियो को आप लोग देख सकते हो। अब गाइस बात कर लेते हैं कुछ और चेंजेस के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सेटिंग एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद में आप लोगों को यहाँ पर सबसे बड़ा जो चेंज है ना वो देखने को मिलता है बैटरी एंड डिवाइस केयर के अंदर। अब गाइस आप लोग यहाँ पर देख सकते हो बैटरी एंड डिवाइस केयर है, इसके अंदर आप लोगों को सबसे बड़ा एक चेंज है ना वो यहाँ पर ये देखने को मिलता है। इसका पूरा का पूरा जो लेआउट है ना वो आपको यहाँ पर चेंज देखने को मिलता है।
और यहाँ पर दोस्तों अगर आप लोग अपने डिवाइस को ऑप्टिमाइज करते हो सो इसकी एनिमेशन है ना वो भी आप लोगों को यहाँ पर चेंज देखने को मिलती है। सो इससे आप लोग देख सकते हो आपका फोन है ना वो आप लोगों को यहाँ पर काफी ज्यादा आप लोगों को स्मूथ देखने को मिलेगा। और अगर आप लोग जाते हो डिवाइस प्रोटेक्शन वाले ऑप्शन के अंदर, स्कैन नीडेड के अंदर, सो इसका जो लेआउट है ना वो आप लोगों को यहाँ पर चेंज देखने को मिलता है One UI 4.1 based on Android 12 update के अंदर। और वहीं दोस्तों मैं आप लोगों से बात करूं बैटरी के बारे में, सो बैटरी का भी जो लेआउट है ना वो आप लोगों को यहाँ पर चेंज देखने को मिलता है। और मोर बैटरी सेटिंग के अंदर आप लोगों को यहाँ पर प्रोटेक्ट बैटरी का जो ऑप्शन है ना वो देखने को मिल जाता है। और इसको ऑन करने के बाद में आपके फोन की बैटरी है ना वो ओनली यहाँ पर 85% तक ही चार्ज होगी। और यहाँ पर दोस्तों आप लोगों को मेमोरी एक्सटेंशन मतलब कि रैम प्लस का जो फीचर है ना वो आप लोगों को यहाँ पर मिल जाता है, जहां पर आप लोग अपने डिवाइस के अंदर फोर जीबी तक यहाँ पर जो रैम है ना उसको एक्सपेंड कर सकते हो। और सिक्स जीबी का भी आप लोगों को जो ऑप्शन है ना वो यहाँ पर अवेलेबल देखने को मिलता है। और दोस्तों अब मैं आप लोगों से बात कर लेता हूँ, अगर आप लोगों ने अभी तक भी Samsung One UI update का ऑफिशियल Telegram चैनल है इसको यहाँ पर ज्वाइन नहीं किया है तो इसको आप लोगों को ज्वाइन कर लेना है। यहाँ पर आप लोगों को सुबह सात बजे के लगभग ही न्यूज है ना वो देखने को मिल गई थी कि Samsung Galaxy M51 जो डिवाइस है ना इसके लिए इंडिया में नया अपडेट है वो यहाँ पर रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। आप लोग टाइम भी देख सकते हो सेवन बजे यहाँ पर ये जो आप लोगों को न्यूज है ना वो देखने को मिल गई थी। सो पूरे आप लोगों को सैमसंग की कम्युनिटी के ऊपर आप लोगों को सबसे पहले इसी ग्रुप के अंदर देखने को मिली थी, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे Samsung M51 device के यूजर है ना वो यहाँ पर एक्टिव रहते हैं। सो गाइज आज की वीडियो में आप लोगों के साथ में इतनी इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पर शेयर करनी थी। आप लोग इस Telegram चैनल को यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। और वीडियो अगर आप लोगों को यह पसंद आ रही है, वीडियो को अभी तक भी यहाँ पर लाइक नहीं किया है सो वीडियो को लाइक कर देना, और चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ में बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लेना। सो गाइस आज की वीडियो बस इतना ही, मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।